तो अनंतनाग में लगातार तीसरे दिन आतंकियों से मुठभेड़ जारी है। आतंकियों की घेराबंदी किए हुए 55 घंटे से भी ज्यादा का वक्त हो चुका है। 2 से 3 आतंकी कोकरनाग इलाके में छिपे हुए हैं, जिसमें पिछले साल लश्कर तैयबा में शामिल हुआ आतंकी उजैर खान भी शामिल है। पहाड़ी में छिपे आतंकियों को मारने के लिए सुरक्षा बल अत्याधुनिक हथियारों का इस्तेमाल कर रही है।
फिर से धमाके। आप
अनंतनाग में एक खास ऑपरेशन को अंजाम दिया जा रहा है, जिसमें हेरॉन ड्रोन से लेकर पैरा कमांडो तक शामिल हैं। तो एक तरफ देश नम आंखों से शहीद जवानों को अंतिम विदाई दे रहा है, श्रद्धांजलि दे रहा है, तो दूसरी तरफ ये ऑपरेशन अनंतनाग में और तेज होता जा रहा है। सेना का ये ऑपरेशन लगातार तेज हो रहा है। अनंतनाग में आतंकियों के दिए घाव को सेना ना भूलेगी ना भूलने देगी। आतंकियों को ढूंढ ढूंढ कर खत्म किया जाएगा। कोकरनाग इलाके में जिस पहाड़ी पर आतंकियों के छिपे होने का अंदेशा है, उसे पूरी तरह से घेर लिया गया है। रह रहकर उस इलाके से धमाकों की आवाज आ रही है। कभी बम विस्फोट हो रहा है तो कभी गोलियों की तड़तड़ाहट से पूरा इलाका गूंज रहा है। आतंकियों का काल बनकर सुरक्षा बल उनके पीछे लगे हुए हैं और जल्द ही उनके ढेर होने की खबर का इंतजार पूरे देश को है। अनंतनाग में जहां एनकाउंटर जारी है, वहां हमारे संवाददाता खालिद हुसैन मौजूद हैं। देखिए उनकी ये रिपोर्ट।
एक बार फिर यहाँ पर गोलाबारी देखने को मिल रही है। आप देखिए लगातार फायरिंग हो रही है। ये जो गडोला कोकरनाग के जंगल का एरिया है, जहाँ पर आज 3 दिनों से सुरक्षा बल एक मिलिटेंट विरोधी अभियान चला रहे हैं और आज सुबह से अगर हम देखें तो एक जगह को टारगेट किया जा रहा है जहां पर शक है कि वहां पर मिलिटेंट्स का हाइड आउट है। हमने देखा कि यहां ड्रोन जो हेक्साकॉप्टर था उसने पहले टारगेट सेट किया, एक स्मोक शेल के थ्रू उस टारगेट को ऑपरेशनल फोर्सेस तक पहुंचाया और फिर ऑपरेशनल फोर्सेस ने उस स्पॉट पर जो है गोलाबारी की और हर 2-3 घंटे में जो है इस तरह की फायरिंग लगातार यहाँ देखने को मिल रही है। मैं आपको बता दूं आज UBGL का यहाँ इस्तेमाल किया गया, ग्रेनेड दागे गए, इसके अलावा जो IEDs थे वो वहाँ पे फिक्स किए गए और उस हाइड आउट को जो है बस्ट करने का पूरी तरह से कोशिश की जा रही है। इस इलाके को जो है लगातार घेरे में रखे हुए हैं और उस टारगेट पे लगातार फायरिंग और धमाके किए जा रहे हैं ताकि ये यहाँ पर जो मिलिटेंट्स का इनपुट है और जो टारगेट हेक्साकॉप्टर के ज़रिए फिक्स हुआ है वहाँ पर जो हलचल दिख रही है उस हलचल को ख़त्म करने के लिए उन मिलिटेंट्स अगर वहाँ पर हैं तो उसको ख़त्म करने के लिए या फिर अगर वो हाइड आउट है तो उसको ख़त्म करने के लिए इस तरह का हमला जो है लगातार उस जगह पर सुरक्षा बलों द्वारा किया जा रहा है। ये जॉइंट ऑपरेशन है जम्मू कश्मीर पुलिस और CRPF और सेना का। और आप देख रहे हैं लगातार गोलाबारी हो रही है, उस टारगेट किया जा रहा है उस जगह को, उस हाइड आउट को जिसे हेक्साकॉप्टर के ज़रिए जो है ढूंढ लिया गया है, जहां पर हलचल दिखी। इसके अलावा हमने देखा कि जम्मू कश्मीर पुलिस के लोग ने यहाँ से रॉकेट लॉन्चर्स भी यहाँ से लिए और नया एमुनेशन भी मंगाया गया। कल जो एरिया ऑफ ऑपरेशन है उसको भी एक्सपैंड किया गया था ताकि अगर दूसरी कहीं जगह पर मिलिटेंट छुपे हुए हैं तो उनको भी जो है कहीं ना कहीं दर दबोचा जाए। जैसा कि हमको एडीजीपी कश्मीर ने कल बताया और आज भी उन्होंने दोहराया कि यहाँ पर दो मिलिटेंट्स की मूवमेंट देखी गई है, जिसमें जो एक स्थानीय मिलिटेंट है उसका नाम आ रहा है और लश्कर तैयबा से वो जुड़े हुए बताए जा रहे हैं। लगातार इस तरह के धमाके हम सुबह से सुन रहे हैं और कोशिश है कि उस हाइड आउट को जो है नष्ट किया जाए जहां पर मिलिटेंट्स के छुपे होने की आशंका है।
Zee News.